भैया रो राम राम। आप और देख रहे bundeli chugli, हमें राजेंद्र त्रिवेदी। आप लोगों तो जाना तो भैया कि bundeli chugli साफ खबरन के लाने जानी जाती, निडर निष्पक्ष निर्भीक। हम डेली पुलिस के खिलाफ खबरें दिखाओ, कितने अपराध हो रहे, कितनी बिटियां भग गई, कितनी बिटियन के संग बलात्कार, हत्या, लूट, डकैती, कोनो मामला बाकी नहीं है। लेकिन पुलिस, पुलिस अपने सुधरवे को नाम नहीं ले रही। अबे हमने कल परसों खबर दिखाई थी समनीगर मोहल्ला की, कल एक खबर दिखाई थी महाराजपुर वाली बिटिया की, कि महाराजपुर वाली बिटिया भगा के ले गए एक मास्टर। और आज एक मामला है भैया, वो भी बिटिया से जुड़ो है, इसे हम जो जिक्र कर रहे हैं वो भी बिटिया से जुड़ो कि जहां जी नारे लगाए जा रहे, बहुत बड़े बड़े नारे लगाए जा रहे, नारी सुरक्षा नारी सुरक्षा, काहे कि लूगर की सुरक्षा खा का सुरक्षा है। बिटियां मारी जा रही, दहेज की बलि चढ़ाई जा रही, लेकिन उन्हें इंसाफ नहीं मिल रहा, इंसाफ नहीं मिल रहा। आदमी दर दर की ठोकर खात, आवेदन पे आवेदन देत, लेकिन लास्ट में का हो, वह फाइल बंद हो जाए, वो बेचारो हार थक के बैठ जाए। ऐसा ही मामला है भैया आज जो आओ है हरपालपुर से, जो रेलवे कॉलोनी को मामला है, हरपालपुर के राजेंद्र अहिरवार है, उनकी बहन अर्चना अहिरवार, भैया उखा मार के फांसी में टांग दो, लगा दे फांसी। दहेज के पीछे प्रताड़ना और दहेज के पीछे बिटिया की मौत, जो पहलो मामला नहीं है भैया, हम बार बार वही जिक्र कर रहे हैं कि मैं पुलिस बहुत संजीदगी वालो मामला है जो, लेकिन पुलिस, पुलिस का कोनो फर्क नहीं पड़ रहा। इसे जो मामला हम बार बार उठा रहे। अब वो बिटिया खा तो उनके प्राण चले ही गए, उनको घर फिर रहो पूरो। आज भैया जब bundeli chugli को एक भरोसा है, बहुत भरोसा करत आदमी हम bundeli chugli में विश्वास है कि bundeli chugli हकीकत दिखाओ तो हकीकत का है। तो भैया वे आए हैं हमारे स्टूडियो में आए और स्टूडियो में बैठ के हम जब खबर आपका लाइव दिखवा रहे, आप सभी जने घर बैठ के देखो क्या मामला है। एक एक परत दर परत हम खोल के भैया जी संगे हैं, यही बताएं इनकी कहानी इन्हीं की जुबानी। तो भैया पहले अपना नाम का है?
राजेंद्र अहिरवार नाम है मेरा।
मामला का है, का घटना?
आ, ये इक्कीस तारीख की घटना है। आ, हमारी दीदी के जो जेठ हैं अशोक, उसका फ़ोन आता है कि घर में कोई घटना हो गई है, आप माता पिता के साथ आ जाएं। मैंने उनसे पूछा कि क्या क्या घटना हुई है, उन्होंने कहा कि आप आ जाएं फिर हम बताएंगे। तो हम अपने माता पिता को लेकर निकल गए यहाँ से हरपालपुर हरपालपुर के लिए। आधे रास्ते पहुँचे तो फिर उसके भाई का मतलब उसके जेठ का फ़ोन आता है कि आपकी बहन एक्सपायर हो गई है। मैंने पूछा कैसे, तो उन्होंने कहा कि फांसी लगा ली। जब हम घटनास्थल पर पहुँचे तो ना ही तो मेरी सिस्टर जो है हैंगिंग पर मिली, मतलब लटकी हुई नहीं मिली, ना ही मोहल्ले वालों के सामने मिली, ना ही थाना इंचार्ज के सामने लटकी मिली। वो बिस्तर पर लेटी हुई मिली, मुट्ठियाँ बंद थी उनकी और चोटों के निशान थे हर जगह पर, जांघ से लेकर यहाँ तक, और मुंह से खून निकल रहा था। मैंने सर से पूछा कि ये ये आत्महत्या नहीं है। तो उन्होंने कहा नहीं, ये आत्महत्या ही है और इन्होंने खुदकुशी की है। मैंने कहा कि सर ये खुदकुशी नहीं है, क्योंकि जो जिस तरीके से लग रहा था उस तरीके जो हालात थे, मैंने उनसे बोला भी एक सर कि इनके परिवार के लोग कहाँ हैं, तो पुलिस के संरक्षण में पूरे परिवार के लोगों को किसी और जगह पर उन्हें छुपा दिया गया।
जो हालात हटे
और जब मैंने कहा कि इनके माता पिता कहाँ हैं, तो उन्होंने कहा कि यहाँ पर कोई नहीं है। फिर मैंने पूछा कि ये हुआ कैसे है, तो वो कह रहा है कि हमें जानकारी नहीं है और इसकी जो शव है मेरी सिस्टर का, उसको उसके ससुर ने उतारा है, बल्कि उनके ससुर जो है वो अच्छे से चल भी नहीं पाते हैं। अगर एक बाल्टी भी दे दी जाए ना पानी की, तो वो लेकर नहीं जा पाएंगे, वो एक शव को क्या उतारेंगे।
तो पुलिस को क्या वो है कौन नहीं होता
पुल, पुलिस का ऐसा रहा है पूरे के पूरे इस मामले में नज़रिया कि उन्होंने पहले दिन से ही, घटना वाले दिन से ही उन्हीं का पक्ष लिया है। ऐसा लगता है कि जैसे उन्होंने मोटी रकम ली हो और कोई भी काम निष्पक्ष नहीं कर रहे हैं वो। आ, आज इस घटना को 20 दिन लगभग होने को आया है, आज अभी तक हमारी एफआईआर लिखी नहीं जा रही है। बार बार बोल रहे हैं कि एफआईआर जब लिखेगी जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट आएगी। पोस्टमार्टम रिपोर्ट 27 तारीख को आ, आई थी, लेकिन अभी तक हमारी एफआईआर नहीं लिखी जा रही है। बार बार गुमराह किया जा रहा है, जोर दिया जा रहा है कि ये हत्या नहीं आत्महत्या है।
तो जो है भैया पुलिस की कहानी, इनमें नौ मोड़ पुलिस ने पैदा कर दो। थानेदार को है टीआई याकूब खान, उनके कारनामा हम शुरू से उजागर एक एक जितने जो ऐसे अधिकारी हैं भैया bundeli chugli ठेका लें कि इनके कारनामा हम खोल के रख दे जनता के सामने। याकूब खान को भी रिकॉर्ड कोनो सही रिकॉर्ड नहीं है, रिश्वतखोर आदमी है। हम कह रहे जा बात, जैसे कि वे इल्जाम लगा रहे कि मोटी रकम लेके, मोटी रकम लेके वो केस का मोड़ो जा रहा हो और दबाव इनके ऊपर दो जा रहा हो कि जो स्वीकार करो कि तुम्हारी बहन ने आत्महत्या करी, ना कि हत्या भाई। जो है भैया सबसे बड़ो झोल है इसमें पुलिस को अबे तक, जबकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट, एक बिटिया मरी, आदेश का है शिवराज सिंह सरकार को आदेश है, मध्य प्रदेश सरकार को, केंद्र सरकार को आदेश है कि अगर महिला के ऊपर कोनो घटना घट रही, कोनो बात हो रही तो तत्काल एफआईआर दर्ज करी जाए। आज 20 दिन हो चुके, टारत टारत एफआईआर दर्ज नहीं करी याकूब खान ने। ई के बाद फिर बहाना का कर दो कि जब तक एफआईआर भैया जब काट भी हम, जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट हमारे पास आ जाए। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ चुकी, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भैया का है, चोट के निशान है या का है?
मैं बता दूं, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ये जो घटना है 21 तारीख की इन्होंने बताया है, लेकिन पोस्टमार्टम के हिसाब से ये, ये घटना 19 और 20 की रात की है। मतलब उन्होंने 2 दिन पहले मार दिया था, फिर वो सोचते रहे करना क्या है और फिर उन्होंने लटकाया है, मतलब खुदकुशी दिखाने के लिए फिर उन्होंने ये किया है। मैंने जब सर से बोला कि इसमें 48 घंटे हो चुके हैं और हमें जानकारी 21 तारीख को दी जा रही है, तो वो कह रहे हैं कि तुम्हारी बहन ने आत्महत्या की है, आत्महत्या की है। उनका कहना यही है। और जबकि मैं पहले दिन से ही, घटना वाले दिन से ही कह रहा हूँ सर कि ये हत्या है, चोटों के निशान और असॉल्ट भी हुए हैं प्राइवेट पार्ट में।
तो देखने साफ साफ लग रहा है कि ये हत्या ही है, लेकिन इसे मोड़कर बार बार आत्महत्या की ओर दर्शाया जा रहा है।
अब आप कहाँ पे गए?
अभी हम एसपी ऑफिस गए थे।
एसपी साहब मिले?
जी नहीं, वो मीटिंग में गए हैं।
अच्छा, का आश्वासन मिले उनसे बात भाई?
जब मैं घटना इक्कीस तारीख के होने के बाद मैं तेईस तारीख को एसपी ऑफिस गया था, उन्होंने मैंने आवेदन दिया कि सर मेरी सिस्टर की हत्या की गई है और मुझे निष्पक्ष जांच चाहिए और मेरी एफआईआर दर्ज हो। सर ने आश्वासन दिया कि आप जाइए थाने हरपालपुर, वहाँ पर आपकी एफआईआर होगी। तो उन्होंने कहा थानेदार ने कि हम एफआईआर नहीं लिखेंगे। मैंने कहा कि सर एसपी साहब ने कहा है। बोले मैं अपनी नौकरी दाव पर नहीं लगाऊंगा, मेरा लास्ट लास्ट ईयर चल रहा है, मैं एफआईआर नहीं करूँगा। सर उस दिन से लेकर मैं आज तक इधर उधर भटक रहा हूँ, मेरी कहीं भी मतलब कहीं सुनवाई नहीं हो रही है और मेरी एफआईआर नहीं हो रही है।
तो भैया एक एसपी को आदेश, एसपी सचिन शर्मा ने आदेश कर दो कि जाओ एफआईआर दर्ज हुई है, लेकिन याकूब खान को केबो का है, थाना प्रभारी को केबो का है कि हम एक साल बचो, हम अपनी नौकरी दांव पे ना लगा भी। भैया में ऐसी कौन सी नौकरी दांव पे लग रही तुम्हारी? का वजह है ऐसी कि तुम्हारी नौकरी दांव पे लग जाए? का कोनो ऐसी नेतागिरी को दबाव है या रुपया को दबाव है? का दबाव है ऐसो? या अगर ये झूठी केस बनवा रहे तो इनके ऊपर एफआईआर दर्ज करो। अगर ये झूठो इल्जाम लगा रहे तो उनको विवेचना तो करो, न्याय तो करो। एक तरफा कैसे जो साबित कर रहे कि हत्या नहीं आत्महत्या है, कैसे साबित कर सकत? नहीं कर सकत ना। पोस्टमार्टम रिपोर्ट कौन तारीख की है, एफआईआर कौन तारीख का दर्ज हो रही? अब नहीं भाई, पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ भी चुकी, हत्या उन्नीस तारीख का हो रही, पोस्टमार्टम रिपोर्ट इक्कीस तारीख का नहीं मिल रही। ऐसे ही है ना भैया। सबसे बड़ो झोल इतने पर रहो भैया, पुलिस की लापरवाही साफ साफ दर्शा रही कि पुलिस की लापरवाही। माता राम तुम्हें भी कछु काने हैं बेटा, तुम्हें कछु काने लो बोलो,
घटना के बारे में बताओ जो कुछ हुआ।
बताओ बताओ घटना के बारे में पूरा सब कछु बताओ, एक एक चीज बताओ जो कछु भी पता हो बताओ, बताओ भैया आप बताओ, जिखा जानकारी जो कछु हो वो सब बताओ।
हम लोग बहुत परेशान हैं और इधर उधर भटक रहे हैं, इस ऑफिस से उस ऑफिस जा रहे हैं, पर हम लोगों की टीआई द्वारा एफआईआर जो है लिखी नहीं जा रही है। हम लोग चाहते हैं कि हमारी एफआईआर तो दर्ज हो, कम से कम आगे केस तो चले, दोषियों के ऊपर कुछ ना कुछ कार्रवाई तो हो। हाँ, घटना के जो है बीस बाईस दिन लगभग हो चुके हैं, पर अभी तक दोषियों के ऊपर किसी भी प्रकार की कार्रवाई नहीं हुई है। तो हम लोग चाहते हैं कि एफआईआर जो है हम लोगों की दर्ज हो, एफआईआर लिखी जाए।
तो भैया पीड़ित परिवार की यही मांग है कि हमारी एफआईआर दर्ज करी जाए, विवेचना करो, दूध को दूध पानी को पानी करो, को दोषी है उखा सजा दो, उखा जेल भिजवाओ, और अगर ये झूठे हैं तो भैया इनके ऊपर दायर करो, लेकिन करो।
जो बहाना ना लो कि हमारी नौकरी दांव पे लग जे है, नहीं, गलत बात है। जो मामला संदिग्ध है, एसपी सचिन शर्मा से भी भैया परिवार की यही दरखास्त है कि दो बार हो चुके, उनने आश्वासन भी दो तो, लेकिन थानेदार ने नहीं मानो। अब वे फिर आज आए हैं, फिर भैया लौट के वे जा रहे और ई खबर में bundeli chugli बनी रहे भैया, जब तक इन्हें न्याय न मिले हम दूध को दूध पानी को पानी हम कर भी, या हम गारंटी ले रहे। हम ही केस की परत दर परत खोल के रख भी कि आखिर कहाँ दोषी है, को दोषी है, जे दोषी है कि बेदोषी है। अबे के लाने भैया जब खबर है हम समाप्त कर रहे, फिर कोनो दूसरी खबर लेके हम अभी आप लोगन के बीच में, तब तक के लाने भैया और सभी जनन का हमारी राम राम।